जै हें दोस्तो वेल्कम टो टूड़े एक्जाम क्लासीत दोस्तो इस वीडियो में हम राधिस्टान ग्राम विकाईश्दिगरी मेंस एक्जाम की पिछले वर्षों में पूछे गये कोछ मोर्ड इंपॉरिन्ट राधिस्टान के क्यूसना अंसर याद करने वाले हैं जो आपके रादस्तान ग्राम विकास दिगारी मेंस 2022 के नए पार्टे करम पर आधारी थे हैं अगर दोस्तो आप भी वीडियो मेंस 2022 की त्यारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखे और इन सभी most important question answer को जरूर याद करें क्योंकि दोस्तो ये सभी question है जो बार-बार वीडियो मेंस के एकजाम में repeat होने वाले most important question answer है इसलिए इन सभी question को आप जरूर याद करें तो चलिए देखते हैं आज का पहला question पहला question है राधस्तान संग का निर्माण 35 मार्च 1948 को हुआ इसमें राज परमुक के किसे बनाया गया था तो इस सवाल का सभी जवाब देखा option C नी राधस्तान संग का निर्माण 25 मार्च 1948 को आ था उस समें राज परमुक हैं जो कोटा के माराव भीम सिंग को बनाया था जबकि परदान मंत्री हैं जो गोकुल लाल आस्वा को बनाया गया था नेक्स अगला दूसरा question है ग्यारवी सदी का प्रसिद सास बहु का मंदिर का इस्तित हैं तो इस सवाल का सही जवाब देगा option A नी उदेपूर के नागदा गाउं हैं जहां पर सास बहु का मंदिर बना हुआ हैं कहां पर उदेपूर के नागदा गाउं में नेक्स अगला तीसरा question है ग्राश या जन जाती द्वारा किया जाने वाला नरते कौन सा हैं तो इस सवाल का सही जवाब देगा option A नी ग्राश जन जाती द्वारा किया जाना नरते हैं जो वालर नरते हैं और राजस्तान में ग्राश जन जाती हैं जो एक आदिवाशियों की जन जाती हैं और ग्राशियों की राजस्तान में जन संक्या की द्रश्टिशे तीसरा इस्त तो इस सवाल का सभी जवाब देगा ऑप्शन एनी सवई मादवपूर में जो सौध का बरवड़ा है जो सीस्ता जस्ता की खान के लिए जाना जाता है अगले नेक्स्ट पांचवा कुशन है राधस्तान का प्रसीद ओजोगी के तट पर इस्तित है तो इस सवाल का सभी जवाब देगा ऑप्शन एनी राधस्तान का प्रसीद ओजोगी के तट पर इस्तित है activity WiFi और चम्मल नदी की कुल लंबई है वो 1051 किलो मिटर हैं जबकि राजस्तान में इसकी कुले लंबई हैं जो 252 किलो मिटर हैं किस नदी की चम्मल नदी की और कोटा सहर हैं वो किस नदी पर इस थे थे चम्मल नदी के तट के उपर नेक्स्ट अगला चटा किस ने राजस्तान में कपास का सरवादी के उतपादन कहा होता हैं तो इस सवाल का सही जवाब देगा आपसन C ने राजस्तान में हनुमानगड जिले में सबसे अधिक कपास का उतपादन होता हैं हनवानगड के अलावा गंगानगर जिले में भी कापास का सरवादी के उत्पादन होता है अगला साथवा किसन ने पेतल और डिंगल बासा में लिके गए गरंत कौन से हैं तो इस सवाल का सही जवाब देगा आप्सन भी यहनी बैली किसन रुकमनेरी हैं जो पेतल और डिंगल बासा में लिके गए गरंत हैं जो किसन ने लिका था प्रतवी राज राठोडने जो एक अकबर समराट के दरबारी कवी थे जिन्होंने डिंगल बासा में बैली किसन रुकमनेरी नामकर रचना लिकी थी अगला आठवा किसन है राधस्तान में बेड उन सिक्सन संस्तान कहा हैं तो इस सवाल का सही जवाब देगा आप्सन डी यहनी राधस्तान में जैपूर जिले में बेड उन सिक्सन संस्तान इस्तित हैं नेक्स्ट अगला नौवा क्यूसन है चूरू में ताल सापर क्यों प्रसिद हैं तो इस सवाल का सही जवाब देगा ओप्सन बी यह नी चूरू में दो ताल सापर हैं जो काले हिर्णों के अब्यारण के लिए प्रसिद हैं अगला नेक्स्ट दस्वा क्यूसन है किस विशु विद्याले का नाम पूरू राष्टपती सरौपली राधा क्रशन के नाम पर रखने का निर्णे लिया गया है तो इस सवाल का सही जवाब देगा ओप्सन बी यह नी जोदपूर में इस्तित राष्टी आयरवदु विशु अगला गयारवा क्यूसन है मौसम के आदार पर राजस्तान की फसलों को कितने बागों में विबक्त क्या जा सकता है तो इस सवाल का सही जवाब देगा ओप्सन बी यह नी मौसम के आदार पर राजस्तान की फसलों को तेन बागों में विबक्त क्या जाता है पहला खरीब क की फसलें रभी की फसलें और जायद फसलें अगला बार्वा किसने निंबार्ख संपरदाई की प्रमुक पीट कहां अवस्तित हैं तो इस सवाल का सही द्वाब देगा ऑप्सन सी नी सलेमाबाद अजमेर में निंबार्ख संपरदाई की प्रमुक पीट अवस्तित हैं कहां प तो इस सवाल का चाई मृपिका जिले में इस्तित हैं चैनलेंर चाई मारेस दिनरे का जल मैल किसे का जाता है तो इस सवाल का सभी जवाब देगा option BनE बटाडू का कुवा बार्ड मेर जिले में इस्तित हैं जिसको राजस्तान का जल मेहल का जाता है किस हुए को बटाडू का कुवा जो बार्ड मेर जिले में इस्तित है नेक्स्ट अगला पंदरवा क्यूसन है राजस्तान राज्य अभी लेकागार कहां इस्तित हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा option B.N. राजस्तान राज्य का जो अभी लेकागार हैं जो विका निर जिले में इस्तित हैं? नेक्स्ट अगला 16 किसन है बान गंगा नदी के जल को रोक कर निमन में से कौन सा बान्ध बनाया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा option B.N. बान गंगा नदी के पानी को रोक कर रामगड बान्ध को बनाया गया है और रामगड बान्ध है जो जैपूर जिले में बनाया बान्ध है जो बान गंगा की नदी को पानी को रोकर इस बान्ध को बना गया था और रामगर्ड है जो पहले एक जील थी जिसको अब बान्ध की रोप में परिविर्थन कर दिया है नेक्स्ट अगला सतरवा किसन है तो इस सवाल का सभी जवाब देगा ऑपसन ए ने जो डूंगर पूर जिले में इस दित्त है नेक्स्ट अगला अटारवा किसन है राधस्तान में हरित करांदी का समंद किससे हैं तो दोस्तो इस सवाल का जवाब है वो आप कमेंट सक्सिन में लिकर बताईए ने रित करिंद का समंद राधस्तान में किसे हैं गयों उत्पादन से, खादिया प्रसासन से, दुख दूत्पादन से या सुमेंट उत्पादन से चार ओपसन में से कौन साप्सन से हैं वो आप कमेंट सक्सिन में लिकर जरूर बताईए अगले नेक्स्ट उग्णी स्वा क्यूसने पाकिस्तान से आने वाली थार एक्सप्रेस ट्रेंड का राधस्तान में प्रतम इस्टेशन कहां पा रहे हैं तो इस सवाल का सभी जवाब देगा option B&E मुना बाव पाकिस्तान से आने वाली थार मरुस्तिन एक्सप्रेस का राजस्तान में परतम स्टेसन हैं कहां पर मुना बाव में नेक्स्ट अगला 20 वा क्युस्टन है तो दोस्तों ये थे 20 most important राजस्तान के क्युस्टन आनसर जो आपके राजस्तान ग्राम विकास दीगरी मैंस की पिसले वरसा में पूछे गए most important क्युस्टन आनसर हैं उमीद करता हूं सभी क्युस्टन आपको अच्छे से याद हो गएंगी अगर याद होगे तो इस वीडियो को लाइक करे चैनल पर पहली बारे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करे और दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिंद वन्दे मातरम